Okay, lesson number 4, standard 8 SS, the Supreme Court. See, the Supreme Court of India is the apex court. Okay, apex court मतलब the court with the most power. दूसरी जो कोर्ट्स होती है जो supreme court के नीचे आती है, फॉर एग्जांपल हाई कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, sessions court, civil court, criminal courts, ठीक है, वो सारे के सारे कोर्ट्स supreme court के इंस्ट्रक्शंस के ऊपर चलती है। supreme court ने जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस तय किए हैं उनके ऊपर निचली कोर्ट्स को चलना पड़ता है, ठीक है। Now see, law is required for the safety and welfare of people. Now see, understand one thing. Laws are very important. Why are laws important? For the safety and welfare of people. When any citizen or institution breaks any law, a specific process is followed to address the issue. मान लो किसी सिटीजन ने या फिर किसी इंस्टीट्यूशन ने, मतलब कि किसी ऑर्गेनाइजेशन ने कानूनों का उल्लंघन किया, मतलब कि कानून को तोड़ा, तो एक स्पेसिफिक प्रोसेस होती है जो कि फॉलो करनी होती है। There is a hierarchy of courts to impart justice in our country. Okay, there is hierarchy. Hierarchy means at different level, different type of courts are there in our country. Justice देने के लिए। सपोज लोअर कोर्ट्स में न्याय नहीं मिला तो आप अपर कोर्ट में अपील कर सकते हो, वहां पर भी न्याय नहीं मिला तो फिर आप supreme court में अपील कर सकते हो। It starts with the taluka court as the lowest court. Okay, जहां तक बात रही कोर्ट की, तो सबसे लो लेवल पर जो कोर्ट आती है that is the taluka court, फिर तालुका कोर्ट के बाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, उसके बाद high court and finally we have supreme court. Supreme court के ऊपर कोई दूसरी कोर्ट होती नहीं है। The judiciary is one of the most important organs of the government. देखो, न्याय गवर्नमेंट का एक बहुत ही जरूरी अंग है। विदाउट द जुडिशरी एक डेमोक्रेटिक कंट्री अधूरा है। And judiciary is kept independent from the legislative and the executive. मतलब कि जो भी लेजिस्लेटिव बॉडी है, मतलब कि जो मिनिस्टर्स है, और जो भी एग्जीक्यूटिव बॉडीज है, मतलब कि जो दूसरे गवर्नमेंट ऑफिसर्स है, वो जजेस को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते। जुडिशरी इज कंप्लीटली इंडिपेंडेंट, ठीक है, अपने फैसले लेने के लिए। देश की कोई भी सरकार या राज्य की कोई भी सरकार किसी भी कोर्ट के अंदर अपनी मनमानी नहीं कर सकती, ना ही कोई गवर्नमेंट ऑफिसर्स जैसे म्युनिसिपल कमिश्नर हो, आईएएस ऑफिसर्स हो, पुलिस कमिश्नर्स हो, वो लोग भी कोर्ट के अंदर अपना हुक्म नहीं चला सकते। कोर्ट और judiciary is completely independent from legislature as well as executive.
What does independent judiciary means? तो इंडिपेंडेंट जुडिशरी का यही मतलब होता है कि भाई कोर्ट जो है वो एक सिस्टम से चलता है, वो उसी सिस्टम से चलता रहेगा। कोर्ट के अंदर जो जजेस होते हैं वो सारे के सारे सबूत और गवाह के ऊपर अपना फैसला सुनाते हैं, उनको कोई भी इन्फ्लुएंस कर सकता नहीं है। Is there any relation between the courts in your village, city and the Supreme Court located in Delhi? So obviously there will be relations, okay, between different court. Okay. Now what is the role of Supreme Court first of all? कि supreme court का काम क्या है? The Supreme Court is the highest among all the courts in the nation. Bharat के अंदर जितने भी कोर्ट्स हैं उन सब में से हाईएस्ट कोर्ट अगर कोई है तो that is Supreme Court. It came into existence on 28th January 1950. Supreme Court existence में कब आया? 28th January 1950 को। It holds the right of conferring the fundamental rights granted to us by the Constitution. Supreme Court अगर किसी सिटीजन्स के या कुछ लोगों के फंडामेंटल राइट्स वायोलेट होते हैं तो supreme court उनके राइट्स को वायोलेट ना होने देने के लिए बाध्य है। मतलब कि supreme court लोगों के फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करते हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें दिए हैं। हम जिस फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, freedom of religion, freedom of culture, this and that, whatever, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो हक है, हमारे जो अधिकार है, supreme court उन्हें प्रोटेक्ट करता है। And citizens have the right to file an appeal directly in the Supreme Court if any of his or her fundamental rights has been violated. Suppose आपका कोई भी फंडामेंटल राइट वायोलेट हुआ जो कॉन्स्टिट्यूशन ने आपको दिया है, तो आप डायरेक्टली supreme court के अंदर अपील कर सकते हो, मतलब कि supreme court के अंदर कंप्लेंट या केस फाइल कर सकते हो। Any citizen or institution can file a petition in the Supreme Court to avail justice in the view of public interest. ठीक है, पब्लिक के हक में लोगों के लिए कोई भी सिटीजन या कोई भी Institute डायरेक्टली supreme court के अंदर पिटीशन फाइल कर सकते हैं। पिटीशन मतलब कि अर्जी, and this is known as PIL, public interest litigation. तो लोगों के इंटरेस्ट में जो पिटीशन फाइल हुआ है supreme court के अंदर, उसको पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन बोलते हैं। The Supreme Court interprets the Constitution and advises the President and the Parliament in the same regards. Supreme Court जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट करता है, मतलब कि कॉन्स्टिट्यूशन में क्या दिया गया है वो सारी की सारी चीजें supreme court इंटरप्रेट करता है, और वो प्रेसिडेंट को और पार्लियामेंट को एडवाइस करते हैं वही रिगार्ड्स में। It also enjoys the power to review the judgment passed by any of the lower court.
और कोई भी लोअर कोर्ट ने अगर कोई जजमेंट पास किया तो वो उसको रिव्यू भी करता है। अगर supreme court को ऐसा लगता है कि जो जजमेंट लोअर कोर्ट ने पास किया है वो उसकी अथॉरिटी के बाहर का जजमेंट उन्होंने पास किया है, तो वो लोअर कोर्ट के जजमेंट को बदलने की ताकत रखते हैं। The Supreme Court solves disputes between citizens and the government. और supreme court जो है वो सिटीजन्स और गवर्नमेंट के बीच का डिस्प्यूट सॉर्ट आउट कर सकते हैं। Between states and between the centre and state. मान लो दो स्टेट के बीच में कोई लोचा हो गया तो भी supreme court उसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं। और सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में कोई प्रॉब्लम हो गई तो भी supreme court उनको सॉर्ट आउट कर सकता है। ठीक है। Now see here one example is given. There was a protest against increasing the height of the Narmada Dam above 110 meters near Navagam. Narmada dam की हाइट बढ़ानी थी तो 110 मीटर से ज्यादा हाइट नहीं बढ़नी चाहिए, इसके लिए प्रोटेस्ट हो रहा था, ठीक है, नवागाम के पास। Environmentalist organizations and NGOs from Madhya Pradesh and other regions were fighting for the right of the tribals who would lose their land and habitat forever due to this project. Environmental organizations थे, एनजीओज थे, एनजीओज मतलब कि नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन मध्य प्रदेश में से और दूसरे रीजन में से, <clears throat> वो ट्राइबल लोगों के हक के लिए लड़ रहे थे। ट्राइबल लोग मतलब कि आदिवासी लोगों के लिए हक के लिए लड़ रहे थे। अब क्यों लड़ रहे थे वो? डैम बनाने से उन आदिवासियों को क्या प्रॉब्लम होने वाली थी? तो अगर डैम की हाइट ज्यादा इंक्रीज हो जाए तो इनकी घर जमीन सब पानी के अंदर डूब जाएगा हमेशा हमेशा के लिए, तो वो तो अपने घर और जमीन खो देंगे, तो उन लोगों का बेचारों का क्या होगा? इसीलिए ये लोग डैम की हाइट बढ़ाने का विरोध कर रहे थे। The Supreme Court passed a judgment on 8 March 2006 to resolve this conflict between the two states. और supreme court ने 8 मार्च 2006 को जजमेंट पास किया, ये दो स्टेट्स के बीच में जो भी जजमेंट है उसका। It stated that in accordance with the rising population, it was necessary to carry out this project. Supreme Court ने क्या बोला कि पॉपुलेशन बढ़ रही है और राइजिंग पॉपुलेशन के ध्यान में रखते हुए ये प्रोजेक्ट कैरी आउट करना बेहद ही ज्यादा जरूरी है। There was a possibility of a positive development in the environment and benefits to all the living beings due to the Sardar Sarovar Yojana. और चांसेस ये भी है कि भाई एनवायरनमेंट को भी काफी फायदा होगा और जो लिविंग बीइंग्स है उनको भी काफी बेनिफिट होगा सरदार सरोवर योजना के तहत। नो डाउट नुकसान जरूर होगा, बट नुकसान से ज्यादा supreme court ने इसके बाद में होने वाले फायदे को देखा कि भाई इसमें बाद में ढेर सारा फायदा भी होगा। The arid areas of Rajasthan, Gujarat and Madhya Pradesh would get water. क्या फायदा होगा? तो जो एरिड रीजन है जहां पर बारिश बहुत ही कम होती है राजस्थान के, गुजरात के और मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में, वहां पर <clears throat> उन लोगों को पानी मिलेगा। And the expansion of desert could be kept under control.
डेजर्ट के एक्सपांशन को कंट्रोल में रखा जा सकता है। Proper rehabilitation of the tribals affected by this project should be given the top priority. Supreme court ने यह भी आदेश दिया कि जिन ट्राइबल्स को ये डैम बनने के कारण या डैम की हाइट बढ़ने के कारण प्रॉब्लम हो रही है, उनका प्रॉपर रिहेबिलिटेशन होना चाहिए। उनको अलग से घर, अलग से जमीन, खेतीबाड़ी करने के लिए गवर्नमेंट को अलॉट करनी पड़ेगी। And hence their fundamental rights could be protected, ताकि उन लोगों के भी जो फंडामेंटल राइट्स है उसको प्रोटेक्ट किया जा सके। तो supreme court ने जो फैसला सुनाया वो उन लोगों को भी मानना था और गवर्नमेंट को भी मानना पड़ा, दोनों के बीच में बैलेंस कैरी आउट हुआ। ठीक है, तब जाके सरदार सरोवर की हाइट बढ़ी। ठीक, why is judiciary independent? Question ये है कि भाई जुडिशियरी इंडिपेंडेंट क्यों होनी चाहिए? See, imagine yourself into a situation where a powerful person captures the land belonging to your family and you go to the court to get your property back. But the system is such that a powerful, influential person can remove or transfer a judge from his or her post. मान लो आप खुद को एक सिचुएशन में रखकर देखो कि एक बहुत ही पावरफुल पर्सन है जिसने आपकी जमीन के ऊपर कब्जा कर लिया, फिर आप कोर्ट में जाते हो अपनी प्रॉपर्टी वापस लेने के लिए, बट वो बंदा इतना पावरफुल है, इतना इन्फ्लुएंशियल है कि उसने जज को ही ट्रांसफर कर दिया। तो in such a situation the जज would favour the powerful person only. तो अगर जज ट्रांसफर हो जाए तो जज क्या करेंगे, वो पावरफुल पर्सन को ही प्रेफर करेंगे ताकि उसका ट्रांसफर रुक जाए। ठीक है, ये एक एग्जाम्पल है, बट ये पॉसिबल नहीं है। <clears throat> चाहे कितना भी देश के प्रधानमंत्री क्यों ना हो, वो किसी जज का ट्रांसफर ऐसे ही नहीं कर सकते। ठीक है, So if the judiciary is deprived of freedom, if powerful influential people can control the judiciary, there would be no impartial judgment. तो जुडिशरी अगर फ्री ना हो तो पावरफुल और इन्फ्लुएंशियल पीपल जजेस के ऊपर अपनी धौंस जमाएँगे, कोर्ट के ऊपर अपनी चलाएँगे और इम्पार्शियल जजमेंट नहीं मिलेगा। एक जैसा न्याय मिलना चाहिए बिना किसी भेदभाव के, उस तरीके का न्याय लोगों को तो मिलने से रहा। That is the reason why our constitution does not allow such kind of interference. यही कारण है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो इस तरीके का इंटरफियरेंस अलाउ नहीं करता। That is why judiciary has kept independent from the legislature and executive. इसीलिए जुडिशियरी को लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव बॉडी से एकदम इंडिपेंडेंट रखा गया है, एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट नहीं।
Thus, once the judges are appointed in the High Court and the Supreme Court, it becomes very difficult to expel them from the respective position. Okay. एक बार जजेस जो होते हैं वो हाई कोर्ट और supreme court के अंदर आ जाते हैं, फिर उनको एक्सपेल करना गवर्नमेंट के लिए या दूसरे गवर्नमेंट बॉडी के लिए बहुत ही मुश्किल है। अगर जजेस कोई गलती नहीं करते तो किसी में इतनी हिम्मत नहीं है कि जजेस को अपनी पोजीशन से हटा ले। And if an individual feels that his or her fundamental right is violated, he or she can go to the court. और अगर किसी को ऐसा लगता है कि उसके फंडामेंटल राइट्स को वायोलेट किया गया है, then he or she can go to the court. ठीक है, वो कोर्ट जा सकते हैं अपने फंडामेंटल राइट के प्रोटेक्शन के लिए। Are the courts at various levels connected with one another? अब देखो अलग-अलग लेवल पर जो कोर्ट होते हैं क्या वो एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं? Obviously they are connected. Yes, they are. To understand this, let's understand the procedure of filing a petition. ठीक है, ये समझने के लिए एक प्रोसीजर देख लो कि पिटीशन फाइल कैसे की जाती है। If an individual finds the judgment given by the lower court not satisfactory, then he or she can file a petition in the upper court. अगर इंडिविजुअल को ऐसा लगता है कि भाई लोअर कोर्ट ने जो जजमेंट दिया है वो सेटिस्फैक्टरी नहीं है, तो वो अपर कोर्ट के अंदर पिटीशन फाइल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मान लो तालुका कोर्ट में जो जजमेंट दिया वो जजमेंट से अगर जिसने केस किया था वो खुश नहीं है तो वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर पिटीशन फाइल कर सकता है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जजमेंट से अगर कोई खुश नहीं है तो वो हाई कोर्ट के अंदर अपील कर सकता है, और अगर हाई कोर्ट के जजमेंट से भी वो खुश नहीं है तो वो supreme court के अंदर अपील कर सकते हैं। ऐसे स्टेप बाय स्टेप आप लोअर कोर्ट में से अपर कोर्ट के अंदर पिटिशंस कर सकते हो। ठीक है, to understand this concept let's discuss a case. कि यहाँ पर एग्जांपल दिया है। See, there were few houses in the southern directions where Ratlam municipality had constructed road. Southern direction Ratlam municipality ने कुछ रोड कंस्ट्रक्ट किए, वहां पर कुछ मकान थे। Behind this houses was an old road leading to the government college. और ये हाउस के पीछे एक पुराना रोड था which led to the government college, जो गवर्नमेंट कॉलेज तक जाता था। Near the junction of the old and the new municipality road ran a culvert of dirty water. ठीक है, ये जो जंक्शन था ओल्ड और न्यू म्यूनिसिपालिटी रोड के पास, जंक्शन मतलब कि जहां पर ये दोनों रोड मिलते थे, वहां पर गंदा पानी बहता रहता था।
Industries release dirty water infested with chemicals in this culvert. ठीक है, तो ये जो कलवर्ट था उसके अंदर ये गंदा पानी कहाँ से आता था? इंडस्ट्रीज के थ्रू। ओके, हो सकता है शायद आपके एरिया के आजू बाजू में काफी सारी ऐसे इंडस्ट्रीज हो कि जो गंदा पानी छोड़ते हो। कि यूजुअली इंडस्ट्रीज के काफी नियम होते हैं, ठीक है, बट फिर भी कई बार वो नीलम, नियमों का उल्लंघन करके ऐसे फेंकते रहते हैं पानी। यूजुअली कलवर्ट मतलब क्या, एक पाइपलाइन होता है जो रोड के नीचे से या रोड के बाजू में से पास ऑन होता है ना, that is a culvert. तो इसके अंदर वो लोग गंदा केमिकल वाला पानी यहाँ वहां फेंकते रहते हैं। It had become the source of foul smell and mosquitoes. अब इतना गंदा पानी होगा तो बास तो आएगी ही आएगी, एज वेल एज मॉस्किटोज का भी अत्याचार बढ़ेगा। Slum dwellers answered the natural calls by the sides of this culvert. और जो स्मॉल स्लम ड्वेलर्स थे, ठीक है, वो अपने रोजमर्रा के जो एक्टिविटीज होती थी सुबह उठने के बाद की, वो वही स्लम्स में, मतलब कि ये जो गंदा पानी था उसके आजू बाजू में करते थे। The health department had failed to controlling the mosquitoes, और हेल्थ डिपार्टमेंट भी मॉस्किटोज को कंट्रोल करने में नाकाम थे। देखो, यूजुअली पानी अगर भरा हुआ ना रहे तो ही मॉस्किटोज को कंट्रोल किया जा सकता है, बाकी आप कितनी भी दवाइयां छिड़को, कुछ जगह पर तो दवाई नहीं छिड़केगी, वहां पर मॉस्किटोज डेवलप होंगे ही, ये फैक्ट है। The residents had repeatedly written applications to remove the dirt around it, but the health department failed to take care of it too. और रेसिडेंट्स ने रिपीटेडली रिटन एप्लीकेशंस लिखे हैं कि डर्ट को हटाओ, गंदगी को हटाओ यहाँ से, but health department continuously fail रहा है अपने काम में। As a result, the residents appealed in the taluka court. इसलिए रेसिडेंट्स ने फिर फाइनली, पहले तो गवर्नमेंट से दरख्वास्त की, म्यूनिसिपालिटी से या कॉर्पोरेशन से दरख्वास्त की, हेल्थ डिपार्टमेंट से दरख्वास्त की, बट उन्होंने इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लाया नहीं, और इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लाना बेहद ही जरूरी था। And finally residents appealed in the taluka court. ठीक है, देखो court is the last way. हाँ, जब कोई रास्ता या सारे रास्ते बंद हो जाते हैं ना, उसके बाद फाइनली लोग कोर्ट में जाते हैं, ऐसे ही सीधा मुंह उठाकर कोर्ट के अंदर नहीं घुस जाते ऐसे। ठीक है, the magistrate gave the verdict in the favour of the resident. और जो केस चला उसमें मैजिस्ट्रेट ने रेसिडेंट्स के फेवर में वर्डिक्ट दिया। वर्डिक्ट मतलब कि फैसला सुनाया। अब ये तालुका कोर्ट का वर्डिक्ट क्या था? Municipality and town improvement trust have failed in the duty of maintaining cleanliness. कि भाई म्यूनिसिपालिटी और टाउन इंप्रूवमेंट ट्रस्ट ये दोनों अपने अपने काम में फेल हो चुके हैं। इनका काम होता है शहर के अंदर क्लीनलीनेस मेंटेन करना, जो कि ये लोग नहीं कर पाए हैं। Both the institutions are ordered to cleanse the place with immediate effect. तो ये दोनों के दोनों इंस्टीट्यूशंस को ऑर्डर दिया जाता है कि इस जगह को क्लीन किया जाए विथ इमीडिएट इफेक्ट। इमीडिएटली इन दोनों जगह को क्लीन किया जाए।
Within 15 days the work of a closed drainage should be completed. और 15 दिनों के अंदर अंदर ये क्लोज्ड ड्रेनेज का जो वर्क है इट मस्ट बी कंप्लीटेड. ठीक है। The municipality challenged this verdicts in Ratlam district court. तो म्यूनिसिपालिटी ने क्या किया, रतलाम के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में इस वर्डिक्ट को चैलेंज किया। मतलब कि जो फैसला तालुका कोर्ट ने दिया वो म्यूनिसिपालिटी को पसंद आया नहीं, तो उन्होंने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर इसको चैलेंज किया। ठीक है। Judgment by district court. The judgment of the taluka court is declared to be unfair. कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने क्या जजमेंट दिया कि भाई तालुका कोर्ट का जो जजमेंट है वो अनफेयर है, तालुका कोर्ट को ऐसा जजमेंट देना चाहिए नहीं था। तो once again the residents challenge the verdict in the high court and the high court sustained the verdict of taluka court but added to the verdict. Okay, और हाई कोर्ट ने तालुका कोर्ट के वर्डिक्ट के साथ ही गए और कुछ चीजें और भी ऐड की हाई कोर्ट ने। ठीक है, कि for a closed drainage system 7 months time is given instead of 15 days. कि क्लोज ड्रेनेज सिस्टम के लिए 7 महीने का टाइम दिया जाता है, 15 दिन में नहीं, 15 दिन में ये पॉसिबल नहीं है, इसलिए the pit should be filled with soil to stop the water accumulation and mosquitoes breeding. Pits जो है, गड्ढे जो है, उसमें सोइल भर दिया जाए ताकि पानी वो एक्यूमुलेट ना हो और मॉस्किटोज वहां पर ब्रीड ना कर सके। And all work should be completed within 2 years. और सारा का सारा काम 2 साल के अंदर अंदर खत्म हो जाना चाहिए। पहले तो क्लोज ड्रेनेज सिस्टम के लिए 7 महीने और ड्रेनेज या पाइपलाइन के बाहर जो गड्ढे हैं उन गड्ढों को भरने के लिए उनको 2 साल का वक्त दिया गया। वंस अगेन हाई कोर्ट का भी जजमेंट आ गया, बट हाई कोर्ट का जजमेंट लोगों की फेवर में आया। तो Ratlam municipality was unhappy with the verdict and so it moved to the Supreme Court. Once again Ratlam municipality को अभी इस वर्डिक्ट से मजा नहीं आया तो वो supreme court गए। And the Supreme Court sustained the judgment of the Taluka Court and further ordered that. और supreme court ने भी तालुका कोर्ट के जजमेंट को ही माना और उन्होंने भी ये चीज ऐड की कि the chemical and the dye plants which were responsible for the pollution should be closed with the joint effort of the municipality and the state government. मतलब कि तालुका कोर्ट और हाई कोर्ट का जो वर्डिक्ट था वो तो मानना ही है, साथ साथ में ये जो केमिकल और डाई प्लांट जो है, जो रिस्पॉन्सिबल है इस पॉल्यूशन के लिए, उनको बंद कर देना होगा। और इनको बंद करवाने की जिम्मेदारी या रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होगी? म्यूनिसिपालिटी की और स्टेट गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। ठीक है, तो फाइनली supreme court के जजमेंट के बाद फिर कोई कहीं नहीं जा सकता और supreme court का जजमेंट म्यूनिसिपालिटी को मानना ही पड़ेगा। ठीक है, तो ऐसे स्टेप बाय स्टेप अगर सपोज कोई किसी लोअर कोर्ट के जजमेंट से खुश नहीं है तो वो अपर कोर्ट में अपील कर सकते हैं। चलो ये वाले केस में तो पूरी एक सोसाइटी ने केस किया था। Now the question is, can any citizen appeal in a court? क्या कोर्ट के अंदर कोई भी सिटीजन अपील कर सकता है?
So we have learned that any citizen can appeal in a court for the protection of his or her fundamental rights. तो yes, अपने फंडामेंटल राइट्स के प्रोटेक्शन के लिए कोई भी सिटीजन डायरेक्टली किसी भी कोर्ट के अंदर अपील कर सकता है। But in reality poor people find it very difficult to go to the court. But असलियत में अगर हम देखें तो जो बेचारे गरीब लोग हैं, जिनको दो वक्त की रोटी मान मान नसीब होती है, उनके लिए बहुत ही मुश्किल है कि वो किसी भी कोर्ट में जाकर अपील कर सके। The legal procedures not only requires a lot of money and paperwork, but also it is very time consuming. Legal procedure जो है उसमें ढेर सारा पैसा और पेपर वर्क तो चाहिए ही चाहिए, but it is also very time consuming. For a poor person who is illiterate and incurring irregular income, it becomes really tough to go to court and demand justice. ठीक है, एक गरीब इंसान के लिए जो एक इलिटरेट है और रेगुलर इनकम कमाने में काफी प्रॉब्लम हो जाती है, उनके लिए कोर्ट में जाना फिर वहाँ पर जस्टिस या न्याय मांगना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता है। तो keeping this fact in mind, the Supreme Court announced the provision of the public interest litigation in the year 1980. तो इस फैक्ट को ध्यान में रखते हुए supreme court ने पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के रूल्स में थोड़ा सा बदलाव लाया। With this, the Supreme Court has made an effort that maximum people can reach up to the court for justice. और supreme court का इसमें इंटेंशन क्या था कि ज्यादा से ज्यादा लोग कोर्ट तक पहुँच सके न्याय के लिए। Any individual or institution can file a case on behalf of people from the deprived classes. कि कोई भी इंडिविजुअल या इंस्टीट्यूशन है, he or she can file a case on behalf of the people from deprived classes. मतलब कि वो जो गरीब बंदा है वो खुद केस करने आए वो जरूरी नहीं रहा, अब कोई दूसरा ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूशन भी उनकी तरफ से केस लड़ सकते हैं। If any of the fundamental rights are being violated, then a citizen can appeal straight in the High Court or the Supreme Court. और अगर किसी सिटीजन के फंडामेंटल राइट्स वायोलेट होते हैं तो वो डायरेक्टली हाई कोर्ट या supreme court के अंदर पिटीशन फाइल कर सकते हैं। And after 1980, PIL was used to bring justice to many deprived sections of the society. और 1980 के बाद पीआईएल का इस्तेमाल करके काफी सारे डिप्राइव्ड सेक्शंस को जस्टिस मिला है। For example, PIL were filed to free laborers of inhuman labor. हाँ, पीआईएल फाइल की गई लेबरर्स को इनह्यूमन लेबर में से आजाद करने के लिए। इनह्यूमन लेबर मतलब कि अमानवीय व्यवहार होता था बेचारे मजदूरों के साथ, उनके साथ ऐसे ट्रीटमेंट होती थी कि मानो वो इंसान ही नहीं है ऐसे, ठीक है। और to release the prisoners from the jail in Bihar after the term of punishment was over. और बिहार के अंदर तो कई बार ऐसा भी होता था कि प्रिजनर्स का जब टर्म खत्म हो जाता था तो भी रिलीज नहीं करते थे, छोड़ते नहीं थे, ठीक है। तो ये बात तो गलत है, प्रिजनर को सजा मिल चुकी है, पाँच साल काटने के बाद अगर उनको आजाद नहीं किया गया तो भी उनके ह्यूमन राइट्स का वायोलेशन है या उनके फंडामेंटल राइट्स का वायोलेशन है। तो वहाँ पर से छुड़ाने के लिए भी पीआईएल दाखिल किया गया था। ओके, The midday meal program launched in the government aided school too is an outcome of one such PIL. और देखो गवर्नमेंट एडेड स्कूल जो होती है, मतलब कि गवर्नमेंट स्कूल्स जो होती है उसमें मिड डे मील प्रोग्राम है, मतलब कि दोपहर को खाना मिलता है बच्चों को। ये भी एक पीआईएल के तहत ही सारी की सारी गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर चालू किया गया है, ताकि एटलीस्ट गरीब लोगों के जो बच्चे हैं जो गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते हैं उनको एक वक्त का खाना तो मिले, चलो और कुछ नहीं तो ना सही, बट एटलीस्ट एक वक्त का खाना तो मिले उन्हें। यही सोचकर गरीब लोग जो है वो अपने बच्चों को स्कूल भेजेंगे। पढ़ाई लिखाई तो चलो उनको इतनी समझ में नहीं आती, बट एटलीस्ट उनको इतना तो समझ में आता है कि मेरा बच्चा आज भूखा नहीं रहेगा दोपहर को, तो शायद उस बहाने ही भेज दे, ठीक है। If the Supreme Court finds any PIL regarding fundamental rights and or its implementation inappropriate, then the court may punish the person, group of people or institution. और अगर supreme court को फंडामेंटल राइट्स के लिए कोई भी पीआईएल मिला और जिन्होंने भी इन राइट्स को वायोलेट किया है, तो पर्सन को, वो ग्रुप को या फिर पूरे के पूरे इंस्टीट्यूशन को supreme court सजा सुना सकता है। इतनी अथॉरिटी होती है supreme court के पास, ठीक है।